हेलो बच्चों, उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे और ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। ये One Shot video है Electric Charges and Fields का, जो मैं करीब करीब एक घंटे में या 60 मिनट्स में आपके लिए पूरा कंप्लीट करूंगा। इस वीडियो को जब आप देखेंगे तो आपको पाएंगे कि सारे कॉन्सेप्ट्स आपके नज़रों के सामने से निकल गए हैं। बहुत अच्छा आपको Electric Charges and Fields के बारे में नॉलेज हो जाएगा और इसको करने के बाद आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा कि कितनी आसानी से अरविंद सर ने हमको कम समय में ये बातें समझा दी। आइए स्टार्ट कर लेते हैं बिना देर किए हुए। और हाँ, Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लिए ऐसे ही शानदार वीडियो मैं लाता रहूंगा। जैसा आप देख पा रहे हैं यहां पर One Shot video है Electric Charges and Fields का, और हम लोग ये करने वाले हैं मोटे तौर पे 60 मिनट के अंदर। और उसके लिए अगर जो बच्चा चाहता है कि इसका पीडीएफ भी उसको मिल जाए तो इसकी फ्री पीडीएफ भी अवेलेबल है। Arvind Academy app को बेटा आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन में जाइएगा, यहां देखिए Class 12th फ्री पीडीएफ लिखा है। इसका मैंने प्राइस 1 लाख से ऊपर कर दिया, जैसे गलती से कोई बच्चा खरीद ना ले। और इसके अंदर सारी चीजें, सारे पीडीएफ ओपन है, क्लिक करेंगे डाउनलोड हो जाएंगे और इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जिनको भी ये चाहिए इसका पीडीएफ, वो Arvind Academy app को डाउनलोड करके स्टोर सेक्शन से ले सकते हैं। बेटा आगे की बात करते हैं, और अपडेट्स के लिए Arvind Academy Telegram Channel को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, वहां अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। ये अधिक पढ़ाई के लिए, अच्छी पढ़ाई के लिए, डिटेल्ड पढ़ाई के लिए आप द्रोणा बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। Drona batch full live course है। द्रोणा 1.0 11th वालों के लिए, द्रोणा 2.0 Class 12th वालों के लिए, जिससे कोई भी डाउट आपको रह ना जाए। लाइव क्लासेस होंगी शाम को, आप मेरे साथ इंटरेक्ट करेंगे तो आपको किसी प्रकार का डाउट नहीं रह जाएगा। क्या पढ़ना है, क्या इंपॉर्टेंट है, कौन से इंपॉर्टेंट Derivations हैं, किस तरीके से हैंडल करना है, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और अच्छी गाइडेंस मिल जाएगी। तो ज्वाइन करना चाहते हैं तो Arvind Academy app को डाउनलोड कर लीजिए। इसके स्टोर सेक्शन में जाइएगा, द्रोणा बैच दिखेगा, वहां पर आप जब उसको लेने की कोशिश करेंगे तो I am interested का बटन दिखेगा, क्लिक करेंगे तो आपको लिंक आ जाएगा व्हाट्सएप पर भी, एसएमएस से भी पेमेंट का, और वहां पेमेंट करते ही ये इंस्टेंटली आपका कोर्स एक्टिवेट हो जाएगा। तो द्रोणा, अ, बैच में आप इनरोल कीजिए, सारे डाउट को दूर भगाइए अरविंद सर के साथ, पूरी पढ़ाई 97% के लिए। चलिए बात को आगे बढ़ाते हैं, यानी Electric Charge. Electric Charge जो होता है बेटा, वो एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होता है किसी भी पार्टिकल का, जैसे कि इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन, जिससे कि कोई मटेरियल बना होता है। इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी का मतलब होता है जिससे उसकी पहचान होती है। जैसे मिठाई मीठी होती है, कड़वी मिठाई तो होती नहीं, तो उसकी ये पहचान है मिठाई की मीठा होना। कड़वा जो चिली लेते हैं मिर्चा, उस मिर्चे को आप खाएंगे तो कड़वा होता है, तो उसकी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। यही इस इन चार्जेस की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है, इलेक्ट्रॉन की नेगेटिव, प्रोटॉन की पॉजिटिव।
और साथ में देखिए ये जो क्वांटिटी है ये बेटा स्केलर क्वांटिटी है, चार्ज स्केलर क्वांटिटी होता है, एसआई यूनिट कूलाम है और इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज पाया जाता है 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम पाया जाता है। यही फंडामेंटल चार्ज हमको लेके चलना है अपनी ट्वेल्थ जेई नीट तक की पढ़ाई के लिए। सबसे छोटा चार्ज इलेक्ट्रॉन पे पाया जाने वाला 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। एक कदम और आगे बढ़ाते हैं Electric Charge में, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। यहां पर यह सवाल आपसे बनता है कि अगर कोई बॉडी निगेटिवली चार्ज हो रही है तो उसका मास बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि कोई बॉडी अगर निगेटिवली चार्ज है तो इसका मतलब है कि उस पर इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, और जब ये इलेक्ट्रॉन यहां पर आ रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन के पास तो भैया मास भी होता है, इसलिए इस बॉडी का मास इंक्रीज कर जाता है। इसी के पलट जो बॉडी पॉजिटिवली चार्ज हो रही होती है उसका मास घट जाता है। यानी अगर ये बॉडी पॉजिटिवली चार्ज होने का मतलब क्या है कि इससे इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं, यानी इलेक्ट्रॉन का मास भी बाहर निकल रहा है, इसलिए बॉडी पॉजिटिवली चार्ज हो जाती है। तो ये क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं कि निगेटिवली चार्ज बॉडी है तो मास बढ़ेगा, पॉजिटिवली चार्ज बॉडी है तो मास घटेगा। इसको दिमाग में आप जरूर रखें। ये बेसिक प्रॉपर्टीज हैं चार्ज की जो हमें मालूम होनी चाहिए, एडिटिविटी, क्वांटाइजेशन एंड कंजर्वेशन। आइए एक एक करके देखते हैं कि इनका मतलब क्या है। एडिटिविटी का हम बात करते हैं तो किसी भी बॉडी के ऊपर जो टोटल चार्ज होता है, जब हम उसके नेट चार्ज की बात करेंगे तो उसका एल्जेब्रिक सम होता है। एल्जेब्रिक सम का मतलब प्लस माइनस साइन के साथ उसको जोड़कर वैल्यू देते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने जैसे ये बॉडी ली है, इस पे प्लस तीन कूलाम, माइनस दो कूलाम, पांच कूलाम प्लस का है। अगर इस पे टोटल नेट चार्ज हमको बताना है तो हम क्या करेंगे, इसके साइन के साथ इसको जोड़ देंगे और रिजल्ट आ जाएगा सिक्स कूलाम। तो ये एल्जेब्रिक सम है। एल्जेब्रिक सम का मतलब उसके साइन के साथ जोड़ना। यही एडिटिविटी प्रॉपर्टी होती है कि चार्जेस को विथ साइन जोड़ा जा सकता है। बहुत बढ़िया। दूसरी बात करते हैं क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, यानी जब भी आप चार्जेस का आदान प्रदान करते हैं, देते हैं या लेते हैं, हमेशा इलेक्ट्रॉन के मल्टीपल के फॉर्म में चार्ज जाता आता है। एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, पांच इलेक्ट्रॉन, दस, सौ, मिलियन कुछ भी हो सकता है, लेकिन आधे इलेक्ट्रॉन के बराबर आप चार्ज नहीं दे सकते। यानी इसका जो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, उसका आधा पॉइंट एट इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन का चार्ज आप नहीं दे पाएंगे। तो कहने का क्या मतलब है कि जो ये चार्जेस मैंने यहां लिखे हैं कि ये पॉइंट फाइव इलेक्ट्रॉन के बराबर, वन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन के बराबर या जीरो पॉइंट सेवन इलेक्ट्रॉन के बराबर, ये चार्ज बेटा पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन को फोड़कर आप चार्ज डिलीवर नहीं कर सकते या ले नहीं सकते हैं। तो जब भी चार्जेस का आदान प्रदान होगा इलेक्ट्रॉन के मल्टीपल नंबर्स के फॉर्म में होगा, इंटीग्रल मल्टीपल के फॉर्म में। इसी को लिखते हैं Q is equal to N E और N की value 0 plus minus 1 plus minus 2 करते हुए जाती है। This is quantization of charge. आगे बात करते हैं बेसिक प्रॉपर्टी ऑफ चार्ज के अंदर कंजर्वेशन। तो जैसा आप जानते आए हैं कि ना आप चार्ज को क्रिएट कर सकते हैं, नेट चार्ज को, ना आप नेट चार्ज को क्रिएट कर सकते हैं, ना आप नेट चार्ज को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। यही इसका कंजर्वेशन प्रिंसिपल है जो आपको ध्यान रखना चाहिए। अब बड़ी इंटरेस्टिंग बात आती है कूलम्ब्स लॉ। आपने और हमने देखा था कि दो चार्ज जब आजू-बाजू रहते हैं, पास में रहते हैं, तो वो एक दूसरे पर फोर्स लगाते हैं। यहां तक की जानकारी हमें पिछले क्लासेस में थी, छोटे क्लासेस में भी हमको मालूम थी कि लाइक चार्जेस हैं तो रिपल करेंगे, एक तरह के हैं, अनलाइक हैं प्लस माइनस तो अट्रैक्ट करेंगे। लेकिन कितने फोर्स से अट्रैक्ट करेंगे या कितने फोर्स से रिपल करेंगे इसकी जानकारी नहीं थी। यही चाप, यही चीज बताता है कूलम्ब्स लॉ। ये देखिए यहां पर, तो हाउ मच फोर्स यानी कितना फोर्स लगेगा आपस में उन दोनों के, तो ये एक Q one Q two charge है, बीच में इसका जो डिस्टेंस है वो आर है। और यहां पर देखिए कूलम्ब साहब की फोटो मैंने लगा दी है, फ्रेंच साइंटिस्ट हैं, इन्होंने ही ये दिया था, आपको बताया था कि आपस में दोनों जो फोर्स लगावेंगे उसकी वैल्यू होगी, अगर ये वैक्यूम में है, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. This is the force between two charges, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। यहां पर ये जो one upon four pi epsilon naught है, ये पूरी वैल्यू लिखना थोड़ा लंबा लगता है तो इसको के से रिप्रेजेंट कर देते हैं, लेकिन इसकी वैल्यू हमको याद होनी चाहिए। नाइन इंटू टेन की power nine newton metre square coulomb का पावर माइनस टू। इसी तरह यहां पर एक और वर्ड आता है, ये सिंबल आता है एप्सिलॉन नॉट. एप्सिलॉन नॉट होता है परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। अभी परमिटिविटी को और समझेंगे। तो यहां पर परमिटिविटी की जो वैल्यू है बेटा 8.85 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व। ये दोनों वैल्यूज आपको याद होनी चाहिए, इसको मिस करना ठीक नहीं पड़ेगा, तो इसको याद कर लीजिएगा, जगह-जगह इस्तेमाल करेंगे। और परमिटिविटी फ्री स्पेस या परमिटिविटी क्या होता है अभी मैं आपको थोड़ी ही देर में एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो इस फॉर्मूले को जो कूलम्ब्स लॉ है बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा। अब क्या होता है कि कूलम्ब्स लॉ के कुछ हम लोग फैक्ट्स या इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। जो कूलम्ब्स लॉ होता है वो इनवर्स स्क्वायर लॉ होता है, यानी फोर्स वन अपॉन आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है। दूसरी बात अगर हम लोग करें कि कूलम्ब्स लॉ एक सेंट्रल फोर्स है। सेंट्रल फोर्स होने का मतलब क्या है कि चार्जेस के सेंटर को आप मिला दीजिए तो जो फोर्स लगेगा वो along the line joining the centre of two bodies या टू चार्जेस लगेगा। ये इन सेंटर से सेंटर मिलाने वाली ये लाइन है, इसी के अलोंग या तो रिपल्शन या अट्रैक्शन, जो भी फोर्स लगने वाला है इसी लाइन के अलोंग लगेगा। ये लाइन कौन सी है? Along the line joining the centre of two charges या टू बॉडीज। ऐसे फोर्सेस को जो अलोंग द लाइन लगते हैं सेंटर ऑफ टू बॉडीज के, उसको हम बोलते हैं सेंट्रल फोर्स। तो कूलाम लॉ एक सेंट्रल फोर्स है। आगे बात करते हैं बेटा इसकी अगली प्रॉपर्टी कि टू चार्जेस, ये जो दो चार्ज होते हैं एक दूसरे पर जो फोर्स एक्सर्ट कर रहे होते हैं वो इक्वल एंड अपोजिट होता है। इस पे ये चार्ज अगर इस पे एक्सर्ट कर रहा है एफ फोर्स, तो ये चार्ज भी इस पे एक्सर्ट करेगा सेम एफ फोर्स, बस इनका डायरेक्शन विपरीत दिशा में है, यानी ये एक्शन रिएक्शन पेयर बनाते हैं, न्यूटन्स का थर्ड लॉ फॉलो करते हैं। बात समझ में आई होगी। इसने लगाया एफ तो इसने भी इस पे लगाया एफ। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं। कुछ और बातें इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के तौर पर कि जो कूलाम फोर्स होता है वो कंजर्वेटिव फोर्स होता है। कंजर्वेटिव फोर्स का मतलब होता है कि इस फोर्स से जो वर्क डन किया जाएगा वो पाथ डिपेंडेंट नहीं होता, इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन पे ही डिपेंड करता है कि कितना वर्क डन निकल रहा है। पाथ डिपेंडेंसी आपको नहीं मिलने वाली। कूलाम्स फोर्स डिपेंड करता है मीडियम के अंदर। अगर वैक्यूम में फोर्स लग रहा है एफ और इसको आप पानी में डुबो देते हैं, यानी इसके बीच का मीडियम बदल देते हैं, तो इसमें फोर्स जो लगेगा वाटर के केस में एफ बाई एट्टी हो जाएगा। बताने का यह मतलब है कि इनको अगर मीडियम के अंदर डालोगे तो फोर्स जो लग रहा है वो चेंज होने वाला है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट किया जाना चाहिए। साथ में जो कूलाम्स फोर्स होता है वो लॉन्ग रेंज फोर्स होता है। एटॉमिक डिस्टेंस से लेकर, यानी न्यूक्लियर डिस्टेंस जो होती है टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर से लेकर यूनिवर्स की डिस्टेंस जो कि टेन की पावर एटीन मीटर तक है, यहां तक ये काम करता है। बहुत लंबी दूरी और बहुत छोटी दूरी तक, यानी इसका रेंज जो है एक दूसरे पे फोर्स लगाने वाला वो काफी लंबा रेंज है। तो ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट थे। अब अगली बात, vector form of Coulomb's law. जैसे आप जानते हैं कि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसमें केवल मैग्नीट्यूड से तो काम चलेगा नहीं, हमने तो मैग्नीट्यूड की बात की है अभी, इसमें तो डायरेक्शन भी चाहिए, इसलिए आपको vector form of Coulomb's law के जिक्र करना पड़ता है। आइए देखते हैं vector form of Coulomb's law क्या है। इसको मैंने देखिए कुछ वेक्टर क्वांटिटीज लिख दी हैं, जैसे एफ टू वन लिखा है तो एफ टू वन का मतलब होता है force on two due to one. ये मैंने मेंशन भी देखिए यहां पर कर दिया है कि force on charge Q two due to one, यानी इस पे जो फोर्स लग रहा है इसके द्वारा, उसको हम बोल रहे हैं एफ टू वन। इसी तरह आर वन टू जो यूनिट वेक्टर है उसको क्या आप मेंशन कर देंगे कि is a unit vector, R cap one two is a unit vector from direction from Q one to Q two. यहां पर मैंने बना भी रखा है, इसका डायरेक्शन किधर है, क्यू वन से क्यू टू की तरफ। तो फोर्स इसी तरह इन वेक्टर्स को आप डिफाइन कर सकते हैं। जब भी एफ टू वन लिखा होगा आप यही समझेंगे कि फोर्स सेकंड चार्ज पर लग रहा है और लगाने वाला पहला चार्ज है। और आर वन टू लिखा होगा कैप के साथ तो यूनिट वेक्टर है चार्ज वन से चार्ज टू की तरफ। इस दशा में जो vector form Ohm's vector form of कूलम्ब्स लॉ होता है वो एफ टू वन की वैल्यू हो जाती है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square R cap one two. जब भी वेक्टर फॉर्म आपके एग्जाम में पूछा जाता है कूलम्ब्स लॉ वेक्टर फॉर्म के लिखिए, तो जब भी ये लिखिएगा इन चीजों को जरूर मेंशन करिएगा, ये जो ऊपर मैंने बताई हैं, जिससे कि क्लैरिटी रहे। कोई और किताब आपके मास्टर साहब पढ़े हो तो ऐसा ना हो कि गुस्से में हो काट दे, <laughs> इसलिए ये बहुत जरूरी है। इसके साथ ये भी मेंशन कर दीजिए कि किसको क्या आप कह रहे हैं। और इसी तरह अगर फोर्स वन टू पर है, यानी इस पे force on one due to two, तो one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square R cap two one हो जाएगा। तो ये क्या है, Coulomb's law in vector form या vector form of Coulomb's law. बड़ी सुंदर बात। अब बात करते हैं परमिटिविटी, जो एप्सिलॉन नॉट आया था उसकी जिक्र कर रहे हैं। देखिए परमिटिविटी क्या होता है, परमिटिविटी किसी भी मटेरियल का प्रॉपर्टी होता है, मतलब मीडियम का। वो मीडियम का प्रॉपर्टी क्या करता है, वो ये डिसाइड करता है कि एक चार्ज दूसरे चार्ज पर कितना फोर्स लगावेगा। परमिटिविटी अगर ज्यादा हो जाती है तो आपस में जो फोर्स लग रहा है वो कम हो जाता है, और ये फॉर्मूले से हमको दिखाई पड़ता है। ये देखिए, अगर ये एप्सिलॉन की वैल्यू तो फ्री स्पेस की है, अगर यहाँ किसी मीडियम की वैल्यू आ जाए तो एप्सिलॉन बढ़ेगा तो फोर्स कम हो जाएगा। तो परमिटिविटी क्या है, एक मीडियम की प्रॉपर्टी है जो कि चार्जेस के बीच जो मीडियम है वो ये डिसाइड करता है कि एक फोर्स दूसरे, एक चार्ज दूसरे चार्ज पर कितना फोर्स लगा रहा है। ये जो यहां पर परमिटिविटी लिखी हुई है ये तो फ्री स्पेस की है, जिसकी वैल्यू हमको याद रखनी चाहिए। तो एक तो फ्री स्पेस की परमिटिविटी हो गई, एक होती है मीडियम की परमिटिविटी जिसे एप्सिलॉन से दिखा देते हैं या एप्सिलॉन एम से भी दिखाते हैं। This is the permittivity of the medium. और एक रिलेटिव परमिटिविटी होती है जिसे हम लोग एप्सिलॉन आर बोलते हैं। इसकी वैल्यू क्या होती है, एप्सिलॉन यानी मीडियम की प्रॉपर्टी, मीडियम की permittivity upon epsilon naught permittivity of the free space. तो ये तीन तरह की परमिटिविटी आपके सामने है मोटे तौर पर अगर मैं ये कहना चाहूं तो बात पकड़ में आई होगी। अगली बात देखते हैं, वही रिलेटिव परमिटिविटी या डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो मैंने अभी आपको बताया था। तो जो रिलेटिव परमिटिविटी होती है एप्सिलॉन आर या डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ये दोनों चीजें बेटा एक ही होती हैं। कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सोचते हैं ये अलग-अलग बातें हैं, लेकिन ये अलग-अलग बातें नहीं हैं। Relative permittivity and dielectric constant ये दोनों एक ही चीजें हैं। ये होती क्या है? होती ये है कि अगर आप दो चार्जेस लिए हैं और वैक्यूम में जो फोर्स वो एक दूसरे पर लगा रहे हैं उसकी वैल्यू एफ है, एफ इन वैक्यूम, और उसी चार्जेस को, उतने ही चार्ज को उतने ही डिस्टेंस पे रखे रहें और उसको किसी मीडियम में डुबो दें, पानी में डुबो दें या उसके बीच का मीडियम बदल दें, लोहा रख दें, वुड रख दें, कुछ भी रख दें, तो उस वजह से जब आप मीडियम बदल देंगे बीच का, तो हमने आपको डिस्कस किया है उसका फोर्स बदल जाएगा। उस समय फोर्स हो जाएगा एफ मीडियम।
मीडियम रखे जाने पर। तो force vacuum upon force medium का जो रेशियो होता है वही रिलेटिव परमिटिविटी होती है या वही डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है। ये सेम क्वांटिटी का रेशियो है, इसलिए इसकी कोई यूनिट नहीं मिलेगी, केवल आपको गिनती मिलेगी, नंबर मिलेंगे। और यही F vacuum F medium formula रख दोगे one upon four pi epsilon naught वाला, तो आपको एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट मिल जाएगा। तो ये फॉर्मूला आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पे सवाल भी बनते रहते हैं। आपकी जानकारी के लिए के वैक्यूम एक होता है, एयर की बात करें तो one point triple zero five four या वाटर के केस में ये 80 होता है। और इस पे भी आपके सवाल बनते हैं, यहीं से निकाला गया है। एफ मीडियम की वैल्यू हो जाएगी एफ वैक्यूम अपॉन के। तो इस फॉर्मूले का भी काफी यूज किया जाता है छोटे मोटे सवालों में कि वैक्यूम में इतना फोर्स है और उसके बीच का मीडियम बदल दिया आपने फला डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के से, अब कितना फोर्स होगा, तो के से आप सिंपली डिवाइड कर देंगे, आपको आंसर मिल जाएगा। कोई कष्ट की बात यहां नहीं है, लेकिन क्लैरिटी होनी चाहिए कि भाई परमिटिविटी क्या है, रिलेटिव परमिटिविटी क्या है और साथ में ये फोर्स कैसे बदलता है मीडियम बदल देने पर। उम्मीद है पकड़ पाए होंगे इस बात को। अब एक सवाल आ जाता है न्यूमेरिकल, इसको हम लोग करने वाले हैं। देखिए न्यूमेरिकल में बोला है two identical charges Q each, दो चार्जेस हैं क्यू के। आगे देखते हैं, are kept at a distance R from each other, एक दूसरे से आर डिस्टेंस पर हैं। मैंने एक फिगर बनाई है, वो सामने ले आते हैं। ये देखिए क्यू और क्यू, ये ए पर और सी पर ये क्यू क्यू चार्ज रखा है, इसके बीच का डिस्टेंस आर है according to question. A third charge, यहां लिखा है देखिए, a third charge Q is placed on the line joining the above two charges. इन दोनों में जो लाइन ज्वाइन कर रहे हो इसके किसी पॉइंट पर आप क्यू रखते हो, सच that इस तरह रखते हो कि जो तीनों चार्जेस हैं 1 2 3, ये सारे के सारे इक्विलिब्रियम में रहें, यानी अपनी जगह रुके रहें, भागे नहीं। और भागेंगे कब नहीं, जब नेट फोर्स जीरो होगा तो नहीं भागेंगे, और फोर्स लगेगा, नेट फोर्स जीरो नहीं होगा तो भाग खड़े होंगे। इतनी सी बात है। अब इस बात को देखते हुए जो ये स्मॉल क्यू है उसका हमको मैग्नीट्यूड बताना है, साइन बताना है कि प्लस माइनस में क्या होगा, साथ में पोजीशन इसकी क्या है, कहां रखा गया है, ये भी हमको बताना है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं इस बात को। सवाल तो हम अच्छे से समझ गए। यहां पर देखिए जो क्यू है ये इसको भाई तीनों इक्विलिब्रियम में होने तो इस क्यू को भी इक्विलिब्रियम में होना है। अगर ये क्यू पर इक्विलिब्रियम में होना है तो ये जो फोर्स इस पे लगा रहा है, मान लीजिए इस डायरेक्शन में लगा रहा है, तो ये फोर्स इसको इस डायरेक्शन में लगाएगा। तो ये दोनों फोर्स इक्वल एंड अपोजिट होने चाहिए, जिससे एक दूसरे को नलीफाई कर दें, एक दूसरे को काट दें। यही बात लिखी है, देखिए Q will be in equilibrium if forces on it by the charges at A and C Are equal and opposite, कर दो इक्वल एंड अपोजिट। देखिए यहां पर हमने इन दोनों के बीच में जो फोर्स था के, के का मतलब है one upon four pi epsilon naught, Q one Q two, Q into Q two upon, ये मान लिया था एक्स डिस्टेंस पर रखा है तो अपॉन एक्स स्क्वायर। ये फोर्स कितना लगा रहा है के, यानी one upon four pi epsilon naught Q one into Q two, और ये distance which is R minus X, तो आर माइनस एक्स का होल स्क्वायर। भाई दोनों फोर्सेस इक्वल अपोजिट थे, कर दिए। अब यहां पर इसको आप सॉल्व कर लीजिए। देखिए के की ये पूरी वैल्यू यहां से जाएगी कट, तो one upon x square is equal to one upon R minus x square, यानी कि x square is equal to R minus x का होल स्क्वायर आएगा। अब इसको एक्स की वैल्यू हो गई आर माइनस एक्स, रूट हटा दिया, और एक्स की वैल्यू हो गई आर बाई टू, यानी ये जो चार्ज है इन दोनों के सेंटर पर मिड पॉइंट पर आ रहा है। अब ये पॉजिटिव है कि निगेटिव, इसके लिए चर्चा करते हैं। A is repelled by C, इसको ध्यान से देखिए, ये दोनों एक चार्ज हैं सेम, तो ये इस पे रिपल्शन का फोर्स ये वाला लगाएगा। अब इसको अगर नहीं भागना है, अपनी जगह रहना है इक्विलिब्रियम पे, तो इस चार्ज को इसको अपनी तरफ खींचना पड़ेगा, तभी तो नलीफाई होंगे फोर्सेस, वरना तो ये भी अगर इसको पुश करने लगा तो ये भाग जाएगा, इक्विलिब्रियम नहीं स्टैब्लिश होगा। इसलिए ये अट्रैक्ट कब करेगा, ये तो पॉजिटिव चार्ज है, ये निगेटिव होना चाहिए, इसलिए Q जो चार्ज होगा वो निगेटिव चार्ज होगा। और हमेशा याद कर लीजिए कि अगर दो चार्जेस पॉजिटिव हैं तो तीसरा चार्ज जो होगा उसको निगेटिव होना होगा इक्विलिब्रियम के लिए, और अगर ये दो चार्जेस निगेटिव हैं तो इसको पॉजिटिव, उसका उल्टा, इसको पॉजिटिव होना पड़ेगा इक्विलिब्रियम के लिए, जिससे आपको परेशानी ना हो। अब यहां पर हम समझ गए, therefore Q must be negative. तो हमने ये इसका प्लस है कि माइनस भी बता दिया, पोजीशन भी बता दिया। अब आती है कि भाई इसका मैग्नीट्यूड कितना है। तो अब यहां पर देखिए कि force repulsion between A and C, इस पे ये जो फोर्स लग रहा है, ये जो लगा रहा है और ये जो अट्रैक्शन लगा रहा है, ये दोनों फोर्सेस को हम इक्वल कर देंगे। यही लिखा है force repulsion between A and C and force attraction between A and B, repulsion A and C and attraction A and B. अब इन दोनों फोर्सेस को हम यहां इक्वल कर देते हैं। यहां देखिए इन दोनों के बीच का, ये देखिए लिखा के क्यू क्यू, तो इसके बीच का जो अट्रैक्शन है K one upon four pi epsilon naught Q one Q two, यानी Q into Q upon R by two का होल स्क्वायर, क्योंकि इनके बीच का डिस्टेंस कितना था आर बाई टू हम निकाल चुके थे। यहां पर इन दोनों चार्जेस के बीच में के Q1 Q2 यानी के Q इंटू Q, और बीच का डिस्टेंस अभी क्या है इसके और इसके बीच में R, तो ये हो गया अपॉन आर स्क्वायर। अब यहां पर आप सॉल्व कर लीजिए, ये देखिए के क्यू कट जाएगा, सारी वैल्यू जो कट रही हैं, ये के क्यू और ये के क्यू काट दीजिए, और यहां आर भी कट जाएगा। सॉल्व करेंगे तो स्मॉल क्यू की वैल्यू क्यू बाई फोर आ जाएगी। ये इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, ऐसे न्यूमेरिकल आपसे एग्जामिनेशन में पूछ लिए जाते हैं। तो ये हो गया पोजीशन, ये हो गया नेचर ऑफ चार्ज, और ये हो गया उसका मैग्नीट्यूड। आप इसको नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए इसके आगे की कहानी को बढ़ाते हैं जिससे पूरी बातें हम लोग अच्छे से सीख पाएं। अब सुपरपोजिशन प्रिंसिपल क्या बोलता है कि अगर कहीं पर कई चार्जेस हैं और इस Q1 वाले चार्ज पर हम फोर्स निकालना चाहते हैं, तो जो Q2 force लगा रहा है यानी F2 और जो Q3 force लगा रहा है यानी F3, इन दोनों का वेक्टर सम जब हम करेंगे तो हमें नेट फोर्स मिल जाएगा। यही होता है सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। और दूसरी बात क्या होती है कि जो ये Q2 force लगा रहा है F2, इसकी Q3 की एब्सेंस या प्रेजेंस से इस पे लगने वाला फोर्स बदलता नहीं है। यानी पहले ये Q2 F2 लगा रहा था, अब कोई Q3 आ भी जाएगा तो भी ये F2 force लगाता रहेगा। तो ये दो पॉइंट हो जाते हैं सुपरपोजिशन प्रिंसिपल के जो आप समझ पाए होंगे। एक तो वेक्टर सम फोर्सेस का और दूसरा एक जो फोर्स लगा रहा था किसी के और होने ना होने से वो जो फोर्स लगा रहा वो लगातार रहेगा। बढ़िया, आगे Electric Field की बात करते हैं तो E is equal to होता है F upon Q। Electric Field की जब भी बात करेंगे तो अगर एक टेस्ट चार्ज हम Q naught लाते हैं तो उस पे वहां पर Electric Field कितना होगा, जो फोर्स वो फील कर रहा है test charge Q naught per unit charge is known as a Electric Field. तो E is equal to F upon Q naught, इसको आप पकड़ के रखेंगे। और साथ में क्योंकि Electric Field एक वेक्टर क्वांटिटी होती है तो जिस डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज पर फोर्स लग रहा है, अगर ये पॉजिटिव चार्ज पे फोर्स इधर लग रहा है तो Electric Field की भी डायरेक्शन इधर होती है। और अगर किसी Electric Field के अंदर, देखिए थोड़ी सी बात, अगर प्लस है तो फोर्स इधर लगेगा Electric Field की डायरेक्शन में, अगर निगेटिव चार्ज है तो Electric Field की अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगेगा। ये आपको मालूम होना चाहिए कि Electric Field के अंदर पॉजिटिव चार्ज है तो Electric Field की दिशा में फोर्स लगा, और अगर निगेटिव चार्ज है तो Electric Field की विपरीत दिशा में फोर्स लगा। ठीक है, एक कदम और बढ़ाते हैं। Electric Field due to a point charge, एक सोर्स चार्ज है Q, ये R डिस्टेंस दूर कितना इलेक्ट्रिक R डिस्टेंस दूर P पर कितना Electric Field बनाएगा, उसकी वैल्यू है E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square. इस फॉर्मूले को आप याद कर डालिए जैसे कि बातें आसान रहे। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, Electric Field लाइंस की बात कर रहे हैं। तो Electric Field लाइंस क्या होती हैं कि अगर किसी भी स्मॉल पॉजिटिव चार्ज को आप छोड़ दें चलने के लिए, मूव होने के लिए और फ्री हो मूव होने के लिए, तो Electric Field लाइन जो उसका पाथ होगा उसी को Electric Field लाइन बोलते हैं। तो स्मॉल पॉजिटिव चार्ज जिस डायरेक्शन में चलता है in Electric Field, this is known as a Electric Field lines. और Electric Field लाइंस की खास बात क्या होती है कि किसी भी पॉइंट पर अगर Electric Field का डायरेक्शन आपको चाहिए तो उस कर्व, उस लाइन पर आप टेंजेंट खींच दीजिए। This is the direction of Electric Field lines. यहां पर चाहिए तो यहां खींच दो, ये टेंजेंट खींच दो, Electric Field लाइन मिल जाएंगी। ध्यान रखिएगा, माइकल फैराडे ने ये कॉन्सेप्ट दिया था और ये एक इमेजिनरी कॉन्सेप्ट है, असल में नहीं होती, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के फिनोमिना को माइकल फैराडे ने इस कॉन्सेप्ट से बहुत ही प्यार से और कन्वीनियंटली समझाया, इसलिए इस कॉन्सेप्ट को पूरी दुनिया, इस कॉन्सेप्ट को पूरी दुनिया एक्सेप्ट करती है, साइंस फ्रेटर्निटी एक्सेप्ट करती है। अब प्रॉपर्टीज ले लेते हैं Electric Field लाइंस की। जैसे पहली प्रॉपर्टी होती है कि Electric Field लाइंस जो होते हैं वो कॉन्टिन्यूअस स्मूथ कर्व होते हैं, यानी हाथ से जैसे आप ड्रॉ करते हैं ना, ऐसे मिलेगी Electric Field लाइन, ऐसे टूटी टूटी नहीं मिलेगी और ऐसे जिगजैग भी नहीं मिलेगी। तो this is the correct one and ये दोनों गलत हैं। <coughs> तो Electric Field लाइंस क्या होंगी? Smooth curves, continuous smooth curves. दूसरी बात क्या लिखा है कि Electric Field line positive charge से निकलती हैं और निगेटिव चार्ज पर टर्मिनेट हो जाती हैं। जैसे ये पॉजिटिव चार्ज है और ये निगेटिव चार्ज, तो Electric Field लाइन यहां से निकलेंगी और यहां खत्म हो जाएंगी। ये निकली और खत्म, ये निकली खत्म, इनिशिएट और खत्म हो रही हैं। अगर ये आइसोलेटेड चार्ज है पॉजिटिव, तो ये यहां से शुरू होंगी, इंफिनिटी पे खत्म होगी जाके, इस तरीके से। माइनस है तो इंफिनिटी से आएंगी और कहां तक जाएंगी, यहां लिखना ठीक, चलो देख लिख दिया है, और ये इस तरीके से आएंगी, इंफिनिटी से आएंगी ये। साथ में जो Electric Field लाइंस होती हैं वो क्लोज्ड कर्व्स नहीं बनाती, मतलब आप ये समझ के चलिए कि ऐसा नहीं है कि घूम के वापस आ जाएं। जो, अ, आपका मैग्नेट होता है नॉर्थ साउथ, वो नॉर्थ से मैग्नेटिक Field निकलता, साउथ पे रुकता नहीं, फिर जाता है ऐसे। तो ये क्लोज्ड कर्व है। ऐसा क्लोज्ड कर्व ये Electric Field लाइंस नहीं बनाती हैं, ध्यान रखिएगा। और क्यों नहीं बनाती हैं, can not form close loops, इसलिए क्योंकि ये कंजर्वेटिव Field पैदा करती हैं। <coughs> आपसे पूछा जाए क्यों नहीं बनाती क्लोज्ड कर्व, तो आप कहेंगे क्योंकि Electric Field जो होता है वो कंजर्वेटिव Field होता है, इस वजह से ये क्लोज्ड लूप्स या क्लोज्ड पाथ, क्लोज लूप्स नहीं बनाती। अगली बात हम लोग करते हैं कि किसी भी लाइन पर आप टेंजेंट ड्रॉ कर दें, ये Electric Field लाइन है, इस पॉइंट पर अगर आपको Electric Field लाइन का डायरेक्शन चाहिए Electric Field का, तो आप टेंजेंट ड्रॉ कर देते हैं और ये आपको मिल जाता है Electric Field का डायरेक्शन। तो ये बिल्कुल आसान सी बातें हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं देती। अगली बात आप जानते हैं कि दो लाइनें Electric Field लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कट्टम काट नहीं कर सकती, क्योंकि अगर इसका टेंजेंट खींचोगे तो इधर आ जाएगा, इसका टेंजेंट खींचोगे तो इधर, तो एक ही पॉइंट पर दो डायरेक्शन Electric Field के नहीं हो सकते, इसलिए ये Electric Field लाइंस आपस में इंटरसेक्ट नहीं करती हैं। आगे चलते हैं। जो Electric Field लाइंस होती हैं वो हमेशा कंडक्टर के नॉर्मल निकलती हैं और टर्मिनेट होती हैं। इस बात को भी आप पकड़ के रखिएगा कि कोई भी अगर कंडक्टर है तो इससे जो Electric Field लाइन निकलेंगी, मान लो यहां से निकल रही है, ये इसका रेडियस है, तो ये इसका अब टेंजेंट है, तो ये जो Electric Field निकलेगी ऐसे निकलेगी, बड़ा बना दिया छोटा होगा, दिस इज 90। और जब इंटर भी करेगी, या मान लीजिए इंटर करने वाली सिचुएशन बनाए तो ऐसे इंटर करेगी, आप देखिए 90 डिग्री पर। तो कंडक्टर के Electric Field लाइन है ये, ये 90 डिग्री पर इंटर कर रही है, ये 90 डिग्री है, और एग्जिट भी निकल भी रही हैं, इनिशिएट भी हो रही हैं 90 डिग्री पर। तो हमेशा कंडक्टर की सरफेस से, ये कैसा भी हो, मैंने समझाया स्फेरिकल कंडक्टर, टेढ़ा मेढ़ा कैसा भी कंडक्टर हो, हमेशा सरफेस से 90 डिग्री का एंगल बनाएंगी निकलते वक्त भी और टर्मिनेट होते वक्त भी। बड़ी अच्छी बात। अब आगे ये यहां पर इसके ऊपर मैंने बना दिया है, यहां पे और बातें लिखी हुई थी, जैसे मैं समझाता हूं कि अगर Electric Field लाइंस काफी क्लोज्ड क्लोज्ड हैं, ये देखिए जहां पे डेंसिटी ज्यादा है, यहां डेंसिटी ज्यादा है, तो इस पाथ पर Electric Field तगड़ा होगा, और जहां रेयरर है यहां पर Electric Field वीक होगा। ये बात बताई जा रही है। जहां पर Electric Field लाइंस करीब करीब होती हैं वहां Electric Field स्ट्रांग होता है, जहां वो दूर दूर होती हैं, रेयरर होती हैं, वहां Electric Field वीक होता है। साथ में जो यूनिफॉर्म Electric Field होता है उसको बनाने का तरीका होता है, पैरेलल लाइंस बनाएंगे और इन दोनों के बीच का, मतलब इन सबके बीच का स्पेसिंग इक्वल रखेंगे। तो ये क्या होता है, यूनिफॉर्म Electric Field. इस बात को भी, ये यूनिफॉर्म Electric Field कहीं बनाना हो तो पैरेलल लाइंस बनाएंगे इक्वली स्पेस्ड, तो उससे आपका काम बन जाएगा। ये लिखा हुआ तीसरा वाला पार्ट। अगली बात करते हैं जो, अ, कंडक्टर के अंदर Electric Field लाइन जीरो होती हैं, नहीं होती। ये कंडक्टर है तो Electric Field लाइन जैसे मैं बनाया था ऐसे घुसेंगी रेडियली और फिर यहां पर ऐसे निकलेंगी, अंदर नहीं है। Electric Field कंडक्टर के अंदर जीरो होता है इन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, तो अंदर आपको Electric Field लाइन नहीं मिलती, तो अंदर Electric Field लाइन नहीं मिलेंगी, बाहर आएंगी, टर्मिनेट होंगी और इनिशिएट होके आगे निकल जाएंगी। कंडक्टर के अंदर याद रखिएगा Electric Field लाइन नहीं मिलती हैं, कंडक्टर के अंदर Electric Field जीरो होता है। चलिए आगे की बात चलते हैं। अब कुछ Electric Field लाइंस का डिफरेंट चार्ज कंडक्टर्स के लिए Electric Field लाइंस आपको दिखा रहा हूं, ये पूछा जाता है आपसे। तो अगर ये, अ, आइसोलेटेड पॉजिटिव चार्ज है, पॉइंट चार्ज, तो उसके लिए रेडियली आउटवर्ड होंगी, जिस तरह से देखिए निकल रही है, इसको बोलते हैं रेडियली आउटवर्ड होना।
दूसरा, ये इंफिनिटी तक जाएंगी, शुरू यहां से हुई है, खत्म इंफिनिटी पे होंगी। तीसरी बात, ये स्फेरिकली सिमेट्रिक होती हैं। ये समझिए कि फुटबॉल के सेंटर पे अगर रखा है तो कई तरह की फुटबॉल बनाएंगे तो वहां इलेक्ट्रिक Field सेम मिलता जाएगा, क्योंकि आर सेम है ना, तो ये स्फेरिकल सिमेट्रिक है। अब ये अगर निगेटिव चार्ज यहां पर रखा हुआ है तो ये रेडली इनवर्ड होती है। देखिए रेडली इनवर्ड मतलब इस तरीके से अंदर की तरफ आ रही हैं। आ कहां से आ रही हैं? इंफिनिटी से। ये जा रही थी इंफिनिटी, ये आ रही इंफिनिटी से। साथ में स्टार्ट फ्रॉम इंफिनिटी, और ये भी स्फेरिकली सिमेट्रिक होती है। तो इन बातों को ध्यान रखिए। और भी दिखाते हैं आपको। ये देखिए डायपोल के लिए इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस, ये प्लस क्यू और ये माइनस क्यू। बेसिकली ये क्या हो जाता है, डायपोल की सिचुएशन। इसकी इलेक्ट्रिक Field लाइन इस तरह से बनी होती है, इसको याद कर लीजिए, एग्जामिनेशन में आए तो इसी तरीके से इसको समझा दीजिएगा। आगे चलते हैं, यहां पर देखिए दोनों पॉजिटिव चार्ज हैं, प्लस क्यू और प्लस क्यू। तो यहां पे इलेक्ट्रिक Field लाइंस देखिए कैसे मिलेंगी। यहां पर इनके बीच में एक न्यूट्रल पॉइंट मिलता है, यानी इलेक्ट्रिक Field की वैल्यू जीरो, और साथ में ये सिलिंड्रिकली सिमेट्रिक होती हैं। और इसका डायग्राम आपको दिख ही रहा है, इस तरह इसकी इलेक्ट्रिक Field लाइन बनानी है अगर इक्वल एंड सेम या इक्वल एंड लाइक चार्जेस आपके सामने आ जाएं तो। अब आगे की देखिए बात करते हैं, अगर ये एक आप शीट ले लेते हैं, पैरेलल शीट और इनफाइनाइटली लॉन्ग पैरेलल शीट, तो उससे जो इलेक्ट्रिक Field लाइंस निकलती हैं वो यूनिफॉर्म होती हैं, पैरेलल होती हैं और इक्वली स्पेस्ड होती हैं। तो इसको भी दिमाग में रखिए कि अगर ऐसा डायग्राम बनाने को आवे तो आप बना सकें। बड़ी अच्छी बात। अब इलेक्ट्रिक डायपोल की बात करते हैं, तो इलेक्ट्रिक डायपोल क्या होता है? <clears throat> Two equal and opposite charges separated by small distance. ये देखिए यहां पर प्लस क्यू माइनस क्यू, इसके बीच की दूरी टू ए ले ली गई है जो कि छोटी होती है। तो डायपोल क्या है? Equal and opposite charges separated by small distance is known as, ये लिखा भी है, उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक डायपोल। बड़ी अच्छी बात। अब इलेक्ट्रिक डायपोल में बहुत सारे डायपोल होते हैं, तो उसकी इफेक्टिविटी कैसे पता करें? तो वो हम डायपोल मोमेंट से पता करते हैं, जिसे पी से रिप्रेजेंट करते हैं। जो पी होता है ये एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, यहां पर लिखा भी है vector quantity, this is a vector quantity. तो अगर ये वेक्टर क्वांटिटी है तो इसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होगा। तो मैग्नीट्यूड क्या होगा बेटा इसका? <clears throat> मैग्नीट्यूड होता है charge and separation between two charges. ये देखिए मैग्नीट्यूड क्या है, charge and separation between two charges या डायपोल की length, plus Q minus Q के बीच का distance which is dipole length. तो Q इंटू टू ए ये हो जाता है इसका magnitude, Q into two A. और इसका जो डायपोल मोमेंट है उसका डायरेक्शन किधर होता है, माइनस चार्ज से प्लस चार्ज की तरफ। यहां पर देखिए ये माइनस है ये प्लस, तो डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन P का जो लिखा भी देखिए बनाया भी है, माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ। तो डायपोल मोमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है और आपने देखा माइनस क्यू से प्लस क्यू इसका डायरेक्शन है, साथ में two Q A charge into separation between two charges या डायपोल लेंथ के बराबर इसका मैग्नीट्यूड है। आगे चलते हैं, आपके यहाँ है कि भाई जो एक्सियल पॉइंट होता है, एक्सियल पॉइंट का मतलब है कि कोई डायपोल अगर ऐसे है प्लस क्यू माइनस क्यू, ये इसकी एक्सेस है, इसी लाइन पर कहीं कोई पॉइंट पी है, इससे आर डिस्टेंस दूर, ये पॉइंट इधर भी हो सकता है, ये भी एक्सेस है। तो ये अगर एक्सियल से बोलते हैं एक्सियल पॉइंट, इस एक्सियल पॉइंट पर ये जो डायपोल होता है कितना Electric Field बना रहा है, तो इसकी वैल्यू देखिए लिखी ई एक्सियल क्या है, one upon four pi epsilon naught two P upon R cube. P है डायपोल मोमेंट और ये शॉर्ट डायपोल के लिए है जब आर की वैल्यू ए से काफी बड़ी होती है। अब क्योंकि Electric Field एक वेक्टर क्वांटिटी है इसलिए डायरेक्शन के साथ ये लिखा जाता है। ये देखिए पी कैप और ई का डायरेक्शन सेम है। इसका क्या मतलब है कि यहां पर जो Electric Field, इसका डायरेक्शन देखिए कैसा है, पी का डायरेक्शन माइनस क्यू से प्लस क्यू, ये तो यहां पर जो Electric Field होगा उसका डायरेक्शन भी इसी डायरेक्शन में होगा, जिस डायरेक्शन में पी का है उसी डायरेक्शन में ईपी का है। वही बात यहां लिखी गई है। तो इस फॉर्मूले को याद कर लीजिए। और आपको मैंने बताया कि Electric Field का डायरेक्शन किधर होगा एक्सियल पॉइंट पर, जिस डायरेक्शन में डायपोल मोमेंट है। बढ़िया, आगे चलते हैं, इक्वेटोरियल पॉइंट की बात करते हैं। इक्वेटोरियल पॉइंट का मतलब क्या होता है कि अगर आप एक डायपोल लेके बैठे हैं तो उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ये इसका मिड पॉइंट हो गया, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी, बाइसेक्टर यहां से जा रहा है और साथ में परपेंडिकुलर, यहां पर कोई पॉइंट ले लेंगे, मान लीजिए ओ से आर डिस्टेंस दूर पर, या इधर भी ले सकते हैं पॉइंट, इसे बोलते हैं इक्वेटोरियल पोजीशन। इस पोजीशन पर मैं डायरेक्शन पहले बता देता हूं, इसका डायपोल मोमेंट किधर है देखिए, माइनस से प्लस की तरफ, माइनस क्यू से प्लस क्यू। यहां पर Electric Field जो होता है वो इससे अपोजिट होता है, इस डायरेक्शन में आ जाएगा। ये आपका इक्वेटोरियल पोजीशन पर देख रहे हो, इसका डायरेक्शन और इसका डायरेक्शन उल्टा है, इसीलिए ये माइनस साइन यहां पर लगाया जाता है। तो इक्वेटोरियल पॉइंट पर अगर आपको निकालना है डायपोल का, अ, अ, Electric Field, तो one upon four pi epsilon naught P upon R cube magnitude होता है, और डायरेक्शन में Electric Field में, और पी कैप, पी कैप का मतलब होता है यूनिट वेक्टर डायपोल मोमेंट का, उसका डायरेक्शन मान लीजिए इधर है तो Electric Field इसकी विपरीत दिशा में, इसलिए ये माइनस साइन आ जाता है, इसका, इसका डायरेक्शन विपरीत दिशा में है। तो इक्वेटोरियल के लिए ये चीज आपको मालूम होनी चाहिए। अब एक छोटी सी बात है, थोड़ा कंपैरिजन करते हैं ई एक्सियल और इक्वेटोरियल का। दोनों की वैल्यूज को कंपेयर करोगे तो ई एक्सियल की वैल्यू टू इंटू ई इक्वेटोरियल निकल आएगी, यानी डबल होती है इक्वेटोरियल की वैल्यू से ई एक्सियल वाली। ये भी ध्यान रखिए, कहीं कहीं इस्तेमाल होता जाएगा। फिर डायपोल को अगर आप यूनिफॉर्म Electric Field में रखते हैं, ये देखिए यूनिफॉर्म Electric Field में आपने रखा है इस डायपोल को, तो इस पे टॉर्क लगता है, घुमाने का प्रयास करता है Electric Field. वो टॉर्क कितना लगता है, उस टॉर्क की वैल्यू होती है P E sine theta. Theta क्या है?
डायपोल मोमेंट और Electric Field के बीच में बनने वाला एंगल, ये समझ रहे हैं ना, यहाँ पे व्हाइट कलर है, दिख नहीं रहा आपको, ये दिस इज थीटा। तो डायपोल मोमेंट जो कि माइनस से प्लस इस डायरेक्शन में है, Electric Field इस डायरेक्शन में, उनके बीच में बनने वाला एंगल थीटा है। तो ये हो जाएगा tau is equal to P sine theta. Vectorially लिखेंगे तो tau is equal to P cos E. P क्या है? डायपोल मोमेंट, क्योंकि एक टॉर्क एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए वेक्टर फॉर्म में लिखना होता है। अब टॉर्क मैक्सिमम कब होगा? जब साइन 90 या थीटा 90 डिग्री हो तो साइन 91 होता है। This is the value of maximum torque. ये भी बात आपकी समझ में आ गई। अगली बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि स्टेबल एंड अनस्टेबल इक्विलिब्रियम कहां मिलता है? डायपोल के केस में, जब वो यूनिफॉर्म Electric Field में रखा होता है। तो आप देखिए, अगर स्टेबल इक्विलिब्रियम लेना है तो आपको थीटा यहां पर जीरो करना होगा। थीटा जीरो करने का मतलब है जिस डायरेक्शन में Electric Field है, डायपोल मोमेंट का भी डायरेक्शन उसी डायरेक्शन में होना चाहिए, यानी दोनों एक दूसरे के पैरेलल होने चाहिए, तब आपको इस मिलेगा स्टेबल इक्विलिब्रियम। स्टेबल इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि इस समय ये रुका हुआ है, अगर थोड़ा सा डिस्प्लेस आप कर दोगे तो वापस अपनी पोजीशन यानी मीन पोजीशन में आने की कोशिश करेगा। This is stable equilibrium. Unstable equilibrium क्या होता है कि इस समय तो रुका हुआ है, लेकिन अपनी मीन पोजीशन से थोड़ा सा डिस्प्लेस करोगे तो मीन पोजीशन पे आने की कोशिश नहीं करेगा, घूम जाएगा पूरा, उसे बोलते हैं अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। अनस्टेबल इक्विलिब्रियम कब मिलता है? जब थीटा की वैल्यू 180 होती है। थीटा 180 का मतलब क्या हुआ बेटा? जिस डायरेक्शन में Electric Field है उसकी विपरीत डायरेक्शन में पी है। ई और पी दोनों अपोजिट डायरेक्शन में हैं। यहां पर आपको दिख रहा है पी और ई अपोजिट, यानी एंटी पैरेलल होने चाहिए 180 डिग्री। ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्लाइड है और ये आपसे काफी पूछा जाता है, स्टेबल एंड अनस्टेबल कंडीशन। आगे बात करते हैं बेटा एरिया वेक्टर की। तो एरिया वेक्टर क्या होता है कि कोई भी प्लेन सरफेस आप ले रहे हैं या कोई भी सरफेस है, एरिया वेक्टर हमेशा उसके परपेंडिकुलर होता है, इस प्लेन के 90 डिग्री बना रहा होता है। ये एरिया वेक्टर है। एन कैप से हमने <clears throat> आपको बताया कि डायरेक्शन ऑफ नॉर्मल वेक्टर। तो यहां पर अगर इसका हम एरिया वेक्टर लिखें तो इसकी मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा? एस। भाई जो इसका एरिया है ये मैग्नीट्यूड हो गया, देखिए यहां पर दिस इज मैग्नीट्यूड, और डायरेक्शन हम दे रहे हैं यूनिट वेक्टर से, उसका डायरेक्शन किधर है? Perpendicular to the surface. अब देखिए एन कैप क्या है? Unit vector normal to the surface. अगर हमारा क्लोज सरफेस है, क्लोज सरफेस एक फोटो मैंने बनाई है वहां पर, जैसे क्यूब की है, तो क्लोज सरफेस में एरिया वेक्टर हमेशा आउटसाइड होता है, जैसे इसका ऊपर टॉप का बाहर की तरफ, अंदर की तरफ नहीं होगा, बाहर, इसका भी बाहर की तरफ, इसका भी बाहर के अंदर नहीं, बाहर की तरफ, इसका भी बाहर की तरफ। क्लोज सरफेस है तो हमेशा एरिया वेक्टर जो परपेंडिकुलर टू द सरफेस है हमेशा बाहर की तरफ होगा। लेकिन अगर ओपन सरफेस है, जैसे मेरी हथेली, तो इसमें एरिया वेक्टर आप इधर भी ले सकते हैं नॉर्मली और इधर भी ले सकते हैं नॉर्मली, उसके लिए रुकावट नहीं है ओपन सरफेस के लिए। लेकिन एक सवाल को करते वक्त अगर एरिया वेक्टर ओपन सरफेस के लिए आपने इधर मान लिया है तो थ्रू आउट द क्वेश्चन उसको उसी डायरेक्शन में माने रखना होगा, ठीक। और क्लोज्ड है तो जान ही रहे हैं बाहर की तरफ एरिया वेक्टर होने वाला है। आगे देखिए ये क्या है, एरिया वेक्टर जो होता है हमेशा सरफेस के नॉर्मल होता है। फिर से ये पॉइंट आपके जहन में ला रहा हूं। अगली बात करते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स की। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है, कोई भी सरफेस या एरिया हम जब इलेक्ट्रिक Field में रखते हैं तो उससे नॉर्मली परपेंडिकुलरली जितनी इलेक्ट्रिक Field लाइंस जाती हैं उसको हम बोलते हैं कि flux associated with this area. तो यही बात लिखी है, number of electric field lines passing normally through area. तो उस एरिया से परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक Field लाइंस कितनी पास हो रही हैं, electric flux associated with this area कहा जाता है। ये आपसे पूछा जाता है, ये आपको मालूम होना चाहिए। अगली बात बात करते हैं, ये एक स्केलर क्वांटिटी है। फ्लक्स का मतलब होता है फ्लो करना, बहना। तो फ्लक्स एक स्केलर क्वांटिटी है, ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। केवल आपको मैग्नीट्यूड चाहिए, प्लस और माइनस होगी और जीरो भी होगा, लेकिन वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। फॉर्मूला इसका होता है फाई ई, फ्लक्स का जो सिंबल है वो फाई होता है बेटा, और क्योंकि ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है इसलिए ई लिख दिया है, क्योंकि आप आगे पढ़ोगे मैग्नेटिक फ्लक्स तो उसको बी से लिखोगे इस तरीके से। तो phi is the symbol for flux, और ई लिख देने के सबस्क्रिप्ट लिख दी है ई, इससे ये साबित हो रहा है कि ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है। तो E dot D S, E dot S, S का मतलब है एरिया वेक्टर, तो ई डॉट प्रोडक्ट है, दो वेक्टर के बीच में मल्टीप्लाई हो रहा है डॉट प्रोडक्ट से, और इसकी वैल्यू हो जाती है E S cos theta. Theta क्या है यहां पर, एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक Field के बीच का एंगल, जो यहां पर आपने फोटो मैंने बनाई है। ये एरिया है, इलेक्ट्रिक Field इधर जा रहा है, एरिया वेक्टर इधर है, इनके बीच का जो एंगल है वो थीटा है, जो कि यहां इस्तेमाल किया जाएगा। अगर कोई ऐसी सरफेस ले लें जो प्लेनर नहीं है, जहां पर इलेक्ट्रिक Field वगैरह बदल रहा है, टेढ़ी मेढ़ी सरफेस है, मान लीजिए ऐसे करके कोई सरफेस है और इलेक्ट्रिक Field हर जगह बदल रहा होगा, तो उस समय हम इंटीग्रेशन का सहारा लेते हैं, E डॉट डी एस का इंटीग्रेशन कर देते हैं through out the close surface. ये एस लिखते हैं और कहीं कहीं पर हम ऐसे भी क्लोज सरफेस में करेंगे तो गोला लगा देंगे। तो इसका इंटीग्रेशन में गोला लगाने का मतलब होता है क्लोज सरफेस में इंटीग्रेशन किया जा रहा है, इससे घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आप चाहें तो यहां पर ऐसे लिख दें अगर क्लोज सरफेस है तो बस ये काम खत्म हो जाता है। अगर ई यूनिफॉर्म नहीं है, ये क्या है, फ्लक्स। अब फ्लक्स पे एक क्वेश्चन करते हैं जो बहुत पॉपुलर है और बड़ा आपसे पूछा जाता रहा है। तो यहां पर देखिए लिखा है इलेक्ट्रिक Field दिया है, Calculate the electric flux through a surface of area 20 units in YZ plane. ये देखिए एक्स वाई जेड मैंने बनाया है, वाई जेड प्लेन में ये एक एरिया बना दिया है जैसा ये बोल रहे थे। अब इसका जो नॉर्मल वेक्टर है ये पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में होगा, परपेंडिकुलर होगा इसके भाई। तो ये डायरेक्शन कैसा है, आई कैप का, क्योंकि आई कैप क्या होता है, unit vector in the positive X direction. This is the direction of area vector. और इसका जो एरिया है मैग्नीट्यूड वो तो 20 है भाई साहब। तो इस एरिया वेक्टर को अगर मैं लिखना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ, एरिया वेक्टर को एस से दिखा रहे हैं, कई किताब में ए से भी दिखा देते हैं तो कोई परेशानी नहीं है, मत-, मतलब तो वही है। तो यहां पर ये 20 आई कैप हो जाता है, 20 का मतलब मैग्नीट्यूड है, आई कैप का मतलब हो जाता है direction. This is the vector form of area, area vector. अब हम क्या करेंगे, हमें मालूम है कि फ्लक्स की वैल्यू होती ई डॉट एस, तो ई डॉट एस में ये Electric Field लगा दिया ये, और डॉट प्रोडक्ट ले लिया 20 आई इस वेक्टर का। आप जानते हैं डॉट प्रोडक्ट में I डॉट आई ही वैलिड रहता है, क्योंकि J dot I zero, K dot I zero हो जाएगा। उस तरीके से देखें तो 120 यूनिट्स आपका आंसर आ जाता है। ये फ्लक्स का साहब आंसर आ गया। बढ़िया, इसी तरह से फ्लक्स निकलता है। मैं हट जाता हूं, स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले सकते हैं, बड़े आराम से निकल गया। अगली बात करते हैं गॉस थ्योरम की। गॉस थ्योरम क्या बताता है कि अगर कोई क्लोज सरफेस है तो उसमें जो फ्लक्स होगा वो Q inside upon epsilon naught के बराबर होगा। ये Q inside का मतलब है कि जितना नेट चार्ज इस क्लोज सरफेस के अंदर है तो उस क्लोज सरफेस से जो निकलने वाला इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो Q inside upon epsilon naught होगा। ये यहां पर इसकी डेफिनेशन टाइप लिखी हुई है लैंग्वेज में, ये उसका मैथमेटिकल फॉर्मूला है। फाई ये हमने पढ़ा है अभी, ई डॉट डी एस ये हो जाता है इंटीग्रेशन से क्या फ्लक्स है, और गॉस थ्योरम ये बता रही है Q inside upon epsilon naught. Q inside का मतलब होता है उस क्लोज सरफेस के अंदर जो चार्ज है वो नेट चार्ज है, प्लस माइनस जोड़ घटाकर, और ये एप्सिलॉन नॉट कर देते हैं। अगर मीडियम बदलेगा तो एप्सिलॉन नॉट की जगह आप उस मीडियम का एप्सिलॉन डाल देंगे। अब यहां पर देखिए क्यू इनसाइड क्या है, net charge inside the Gaussian surface. भाई क्यू इनसाइड गॉसियन सरफेस जो है, जो सरफेस क्लोज्ड है उसे आप गॉसियन सरफेस बोल रहे हैं, उसके अंदर कितना चार्ज है नेट, वो आपको पकड़ना है। ये वैलिड होता है गॉस लॉ केवल क्लोज सरफेस के लिए। अगर ये ओपन सरफेस है तो Q inside upon epsilon naught नहीं लगा पाएंगे, और ये किसी भी तरह की क्लोज सरफेस के लिए वैलिड है, कैसा भी शेप हो, टेढ़ा मेढ़ा ऊंचा नीचा, क्लोज सरफेस होनी चाहिए। तो ये गॉस थ्योरम होती है। अब इस गॉस थ्योरम पे एक छोटा सा सवाल लगाते हैं जिससे आपको क्लैरिटी मिल जाए।
यहां पर लिखा है given the electric field in the region E is equal to two x i cap. मैंने इसको देखते हुए एक डायग्राम यहां बनाया है जो मैं आपको समझाना चाहूंगा। ये Electric Field है टू एक्स आई कैप। देखिए डायरेक्शन के लिए आई कैप लिखा हुआ है, तो हम ये समझ गए कि Electric Field का डायरेक्शन क्या है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ है। और टू एक्स का मतलब क्या है कि ये एक्स के कोऑर्डिनेट रख देना, अगर ये ओरिजिन है तो जीरो पुट कर देना, यहां हो तो ये ए डिस्टेंस दूर है तो ए पुट कर देना, यानी कि Electric Field बदलता हुआ है लेकिन डायरेक्शन नहीं बदल रहा है, मैग्नीट्यूड बदल रहा है। ठीक, ये बात यहां समझ में आती है। तो ये इस डायरेक्शन में है टू एक्स आई कैप। अब ये कह रहा है कि find the electric flux through the cube and the charge enclose by it. अब ये इसके क्यूब से कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास हो रहा है और कितना चार्ज है ये बताना है। तो यहां पर आप ध्यान से देखें, ये Electric Field का डायरेक्शन है और इसका ऊपर वाले का एरिया वेक्टर ऊपर है, यानी क्या हो गया, 90 डिग्री एंगल बन गया। आप जानते हैं कि फ्लक्स के फॉर्मूले में कॉस थीटा आता है तो कॉस 90 जीरो हो जाएगा। जहां पर Electric Field और एरिया वेक्टर के बीच में 90 डिग्री का एंगल आ रहा है वहां पर फ्लक्स कुछ नहीं मिलेगा। तो ये टॉप का फ्लक्स जीरो, इसके साइड का जीरो, ये चारों जो एरिया है ये मैं दिखाऊं आपको, ये, ये, ये मान लीजिए Electric Field लाइन है, तो ये हिस्सा, ये हिस्सा, ये हिस्सा और ये हिस्सा, इन चारों से इलेक्ट्रिक फ्लक्स कुछ कट नहीं करेगा, क्योंकि यहां पर Electric Field लाइन ऐसे है और इसका जो डायरेक्शन है एरिया वेक्टर का ऐसे है, यहां वाले का ऐसे है एरिया वेक्टर, यहां वाले का Electric Field ऐसे है, यहां भी 90, इसका एरिया वेक्टर नीचे है और Electric Field लाइन ऐसे है। तो इन चारों सरफेसेस से कोई भी फ्लक्स कट नहीं करेगा, यानी फ्लक्स जीरो होगा। जहां फ्लक्स हमको मिलेगा वो एक ये सरफेस है जहां से Electric Field लाइन ऐसे जा रही है, एरिया वेक्टर ऐसे है, तो थीटा ये जीरो हो गया है। Number two surface, number one surface इसकी बात करो, एरिया वेक्टर इधर है, Electric Field इधर, तो थीटा 180 डिग्री हो गया। बात समझ में आ गई। अब इसको हम सारे फाइव को जोड़ देते हैं। भाई छह सरफेसेस होती हैं क्यूब की, तो five one, five two, five three, five four, five five, five six, सारी सरफेसेस, छह सरफेस होती है क्यूब में, जोड़ देते हैं। अब यहां पर देखिए क्या है कि फाइव वन, फाइव वन का मतलब ये है, तो यहां पर ई वन ए वन, यहां से मान लीजिए Electric Field ई वन है, E one into A one cos 180 degree, क्योंकि यहां पर 180 आ रहा था। सेकंड में आ जाओ, इसकी बात करो तो E two A two cos theta यानी 0 डिग्री। यहां पर बाकी जितने भी पढ़ रहे हैं सब में 90 90 आपको दिखाई पड़ रहा है। जो जितने 90 वाले हैं वो तो 0 हो जाएंगे। चलिए अगला स्टेप देखते हैं। इसकी वैल्यू देखिए, Electric Field निकालने गए तो यहां पर x की जगह, क्योंकि ये ओरिजिन पर रखा है x बराबर 0, तो यहां x बराबर 0 पुट करोगे तो Electric Field 0 हो जाएगा। 2 इंटू एक्स, और x है 0 क्योंकि ये ओरिजिन पर है, ये कहां पर है, ओरिजिन x बराबर 0 पर, <coughs> तो Electric Field 0 हो गया। बाकी a1 और cos 180 की वैल्यू माइनस वन। यहां आ जाइए E2, ये E2 का मतलब है यहां पर x की वैल्यू कितनी है, a डिस्टेंस चले हो, तो x की वैल्यू a डाल दो, तो ये हो गया 2a। देखो और यहाँ ए टू एरिया कितना, ये बाई साइड ए था, ये साइड ए था, तो ये ए स्क्वायर हो गया और कॉस जीरो वन होता है। बाकी ये चारों वैल्यूज आपकी मिल गई जीरो, बात खत्म। अब इनको जोड़ मारिए आप, तो केवल यही मिला जो कि मिला टू ए क्यूब। तो टू ए क्यूब क्या है? Total flux linked with this close surface, इस क्यूब से। अब बोल रहा है कि इसके अंदर कितना चार्ज है, तो चार्ज के लिए हम जानते हैं कि phi is equal to Q inside upon epsilon naught होता है। तो क्यू इनसाइड की वैल्यू क्या हो गई? Phi into epsilon naught. Phi हमने निकाला यहां से टू ए क्यूब, ये देखिए, और into epsilon naught, this is the charge enclosed in the cube. तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट आपके यहां Boards में आया हुआ सवाल है, वेरी इंपॉर्टेंट है, जो मैंने आपको करके दिखा दिया है। Q into ये चार्ज हो गया enclosed by in the cube और two A cube is the flux. आप चाहें तो इसको नोट कर लें पॉज करके, मेरे ख्याल से पॉज करके नोट कर पाए होंगे। आगे चलते हैं, यहां होता है application of Gauss's theorem. Gauss theorem के तीन एप्लीकेशन आपके कोर्स में हैं, उसको भी जरूरी से जरूर उसको देख लेते हैं। पहला देखिए क्या है कि Electric Field due to an infinitely long cylindrical charge wire. ये एक इनफाइनाइटली लॉन्ग चार्ज वायर है, देखिए बहुत लंबा वायर को बोलते हैं इनफाइनाइटली लॉन्ग। इस यूनिफॉर्मली चार्ज है, प्लस प्लस लगा हुआ है। अगर अब इससे परपेंडिकुलरली आर डिस्टेंस दूर पी पॉइंट पर Electric Field निकालना चाहें तो Electric Field की वैल्यू कितनी हो जाएगी? E is equal to lambda upon two pi epsilon naught into R. Lambda क्या है? Linear charge density. Linear charge density का मतलब क्या होता है? चार्ज पर यूनिट लेंथ, यानी एक यूनिट लेंथ पर कितना चार्ज है उसे लैम्डा से शो करते हैं। और आर डिस्टेंस क्या है? इसकी जो वायर था उससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस में कितना आर आप दूर हो, इस फॉर्मूले से ये आप निकाल लोगे। और इसका जो ग्राफ है वो भी आपसे पूछा जाता है। ये E is proportional to one upon R हो गया, तो दिस इज द ग्राफ। ये ग्राफ है infinitely long, infinitely long uniformly charge conductor, पकड़ के रखिएगा। और ये एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ है पहला जो आपके सामने है। दूसरी बात करते हैं बेटा, यहां पर इनफाइनाइटली या बहुत बड़ी यूनिफॉर्मली चार्ज शीट है, क्योंकि ये एरिया की बात है, तो इस सरफेस चार्ज डेंसिटी को बोलते हैं यहां सिग्मा। सिग्मा है सरफेस चार्ज डेंसिटी, इसका मतलब होता है चार्ज पर यूनिट एरिया, एक यूनिट एरिया पर कितना चार्ज है इसे सिग्मा से दिखाया जा रहा है। तो अगर इस जो यूनिफॉर्म ये चार्ज शीट है इससे आप किसी पॉइंट आर डिस्टेंस पर Electric Field निकालना चाहते हो, ये क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर डिस्टेंस पर, तो वो Electric Field कितना होता है? E is equal to sigma upon two epsilon naught. E sigma upon two sigma क्या है? Uniform charge density. अब अगर सिग्मा पॉजिटिव है तो Electric Field अवे होगा, आप जानते हैं पॉजिटिव जो चार्ज होता है उससे Electric Field अवे बनता है, और अगर ये निगेटिवली चार्ज होता तो Electric Field टुवर्ड्स होता। यही बात यहां लिखी हुई है।
अगर सिग्मा निगेटिव है तो Electric Field directed towards होगा। तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि Electric Field इंडिपेंडेंट होता है आर से, जिसे इसमें आर नहीं है। तो Electric Field आप यहां निकाल रहे हो या यहां निकाल रहे हो, आर बढ़ा रहे हो या आर घटा रहे हो, हर जगह Electric Field आपको सेम मिलता है। तो this term is free from R, यानी इस शीट से कितनी दूरी पर आप हैं ये मैटर नहीं कर रहा है। थ्योरेटिकली Electric Field हर जगह सेम मिलेगा। ये इसका एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ का सेकंड एप्लीकेशन है जो आपको आना चाहिए। मैं हट रहा हूं जिससे पूरी स्लाइड आपको दिख सके। तीसरा और लास्ट एप्लीकेशन की बात करते हैं <coughs> गॉस लॉ की, जो uniformly charge thin spherical shell है। थिन स्फेरिकल शेल का मतलब होता है फुटबॉल, खोखला गोला कंडक्टर है, लेकिन आप जब इस पे पॉजिटिवली चार्ज दे दे, कोई चार्ज दे देते हो, हम देखेंगे आउटसाइड, ऑन द सरफेस और इनसाइड कितना कितना Electric Field यहां मिलेगा। तो आउटसाइड की बात करते हैं, आउटसाइड का मतलब है ये आर इसकी रेडियस से बड़ा है तो ये आउटसाइड हो जाएगा, बाहर चला जाएगा। वहां Electric Field मिलेगा one upon four pi epsilon naught Q upon R square. Q इस पे चार्ज है और ये जैसे ऐसे कैसे बिहेव कर रहा है, जैसे कि सारा चार्ज इसी पॉइंट पर सेंट्रलाइज्ड है। अगर इसी क्यू को हम यहां रख देते तो भी यही फॉर्मूला निकलता। इसलिए ये क्या दिख रहा है कि पूरा चार्ज ऐसे बिहेव कर रहा है जैसे स्फेरिकल सेल के सेंटर पर है। ये इंटरेस्टिंग फैक्ट है यहां पर। अब अगली बात देखते हैं, अगर ये ऑन द सरफेस है, ऑन द सरफेस का मतलब यहां पर, यहां पर स्मॉल आर और कैपिटल आर बराबर हो जाएगा। तो ऑन द सरफेस अगर है तो ई की वैल्यू हो जाती है one upon four pi epsilon naught Q upon capital R square. ये Q upon capital R square, ये ऑन द सरफेस है। और ऑन द, इसी को हम इस तरह से भी कई जगह लिखते हैं, E is equal to sigma upon epsilon naught. इसको याद रखिएगा, बड़ा काम आता है। तो ये Electric Field सरफेस पे जो मिलेगा यूनिफॉर्मली चार्ज स्फेरिकल शेल के, वो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट मिलेगा, जहां sigma Q upon four pi R square के बराबर है। तीसरी बात करते हैं कि इनसाइड क्या होगा। इनसाइड का मतलब है ये यहां पहुंच गया पी, यानी ये स्मॉल आर इस कैपिटल आर से छोटा है, तो ये इनसाइड है। और इनसाइड आपका जो Electric Field होता है वो जीरो होता है। आप हमेशा ध्यान रखिएगा, किसी भी स्फेरिकल शेल में, कंडक्टिंग स्फेरिकल शेल या कंडक्टिंग स्फीयर में इनसाइड द कंडक्टर आपका Electric Field हमेशा शून्य होता है। तो इस तरह आप इसको ध्यान रखिए कि कंडक्टिंग शेल में Electric Field आपको जीरो मिलेगा। ये इसका ग्राफ है जो अक्सर आपसे पूछ लेते हैं। इनसाइड की बात करेंगे, ये इनसाइड है तो यहाँ Electric Field जीरो है, और इसके बाहर चलेंगे तो proportional to Q upon R square है। This is the graph, ये ग्राफ भी आपको आना चाहिए। इस तरीके से हम लोगों ने पूरे चैप्टर को शानदार तरीके से रिवाइज कर लिया है या पूरी तरीके से सारे कॉन्सेप्ट को पकड़ लिया है। उम्मीद करता हूं कि ये शार्प वीडियो आपको काफी मदद किया होगा। पसंद आया तो लाइक और शेयर कीजिएगा और Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, सॉलिड कंटेंट इजी भाषा में और आपकी जरूरत के हिसाब से। Thank you very much, wish you all the best.